अस्सलाम वालेकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे नॉवल kuch pagal pagal se बाय फ़रहत इश्तियाक। और फ़रहत इश्तियाक के मैं तकरीबन तमाम नॉवेल्स पढ़ चुकी हूँ, सिवाय एक या दो को छोड़कर, एक दो शॉर्ट होंगे और एक दो लॉन्ग। लेकिन आज जो नॉवल मैं पढ़ने वाली हूँ वो नॉवल मेरे लिए भी न्यू है। अब मैं पढ़ती हूँ और आप लोग सुनिए और एंड में हम डिसाइड करेंगे कि नॉवल कैसा था। लेकिन अगर इसकी राइटर है फ़रहत इश्तियाक तो I am hundred percent sure कि ये कहानी बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगी। तो चलिए बग़ैर किसी देर के स्टार्ट करते हैं kuch pagal pagal se episode number one. Honey की कराची आमद मेरे लिए एक बड़ा ही खुशगवार सरप्राइज़ थी। बग़ैर किसी पेश की इतला के वो अचानक ही आ गई थी। हालांकि परसों रात तो मेरी उनसे फ़ोन पर बात हुई थी और नेट पर चैटिंग तो हमारी तकरीबन हर दूसरे रोज़ ही हो जाया करती थी, मगर उन्होंने अपने आने का सरसरी सा जिक्र भी नहीं किया था। पहले से बता देती तो सरप्राइज़ कहाँ रहता। हनी और मैं खाला भांजी से ज़्यादा एक दूसरे की पक्की दोस्तें थी। उनकी उम्र और रिश्ते की बढ़ाई का जो वाहिद एहतराम मैं किया करती वो मेरा उन्हें आप कहना था। इस आप के सिवा हमारे दरमियान कोई अदब व एहतराम और कोई तकल्लुफ़ात हायल नहीं थे। हमारी इस दर्जा बेतकल्लुफ़ी, क़ुर्बत, दोस्ती की बुनियादी वजह हमारे मिजाजों की इंतहा से ज़्यादा हम आहंगी थी। मसलन बहुत ज़्यादा बातूनी मैं भी थी और हनी भी। फ़ास्ट फूड्स मुझे भी बहुत मरगूब थे और हनी को भी। फ़िल्में देखने का इंतहा से ज़्यादा शौक़ मुझे भी था और हनी को भी। किचन के कामों से मेरी भी जान जाती थी और हनी की भी। घूमने फिरने और हल्ला गुल्ला करने में मुझे भी मज़ा आता था और हनी को भी। शॉपिंग करने और बाज़ारों में मारे मारे फिरने की रसिया मैं भी थी और हनी भी। तेज़ आवाज़ में गाने सुनना मैं भी पसंद करती थी और हनी भी। फास्ट ड्राइविंग में मुझे भी बहुत मज़ा आता था और हनी को भी। इसके अलावा भी हमारी बेशुमार शौक़ और दिलचस्पियाँ एक जैसी ही थीं। ज़िंदगी ज़िंदा दिली का नाम है और मुझे उनके इस नज़रिए से पूरा पूरा इत्तेफाक था। हनी की कराची आमद कई सालों बाद हुई थी। कई सालों बाद यूँ कि मैं ख़ुद इतनी जल्दी जल्दी इस्लामाबाद अपने ननिहाल चली जाया करती थी कि फिर वहाँ से किसी की आमद की गुंजाइश बाकी न रहती। नानी के घर जल्दी जल्दी जाने की सबसे बड़ी वजह तो ख़ुद हनी थी और वैसे मेरी अपनी नानी से भी काफ़ी बनती थी। नानी मेरे लाड बहुत उठाती थी, इसलिए वहाँ जाने में मज़ा आना ही था। दादी कहती थी मुझे बिगाड़ने में सौ फ़ीसद हाथ मेरे ननिहाल वालों का है। पता नहीं मुझ जैसी मासूम और सीधी बच्ची उन्हें बिगड़ी हुई कहाँ से नज़र आती थी। हाँ तो मैं क्या बात कर रही थी, याद आया हनी की आमद के बारे में। आदत से मजबूर होना मुख्तसर बात नहीं की जाती। हनी ख़ास तौर पर हम लोगों से मिलने नहीं बल्कि अपने हेड ऑफिस किसी काम के सिलसिले में आई थी। ये काम कितने रोज़ तक चलना था अभी कुछ मालूम नहीं था। वैसे अंदाज़ा यही था कि हनी महीना डेढ़ महीना तो लाजमी कराची में रुकेंगी।
आने के बाद सबसे मिलने मिलाने और तोहफ़े तहाइफ़ का तबादला करने के बाद हनी अपने ऑफिस रवाना हुई। तो कहीं घूमने फिरने के लिए निकलने वाला मेरा प्रोग्राम अब अपनी मौत आप मर गया। मैं समझ रही थी कि अब तो दोपहर हो चुकी है, वो ऑफिस कल से जाएंगी। मगर हाय अफसोस, मैं इसी गम में मुंह लटका कर बैठी थी कि हनी से ढंग से बात नहीं कर पाई और ये कि वो तो रोज़ ही इस तरह सुबह से शाम तक ऑफिस में मसरूफ़ रहा करेंगी, फिर हमें गप्पे मारने का टाइम तो मिल जाएगा, मगर घूमना फिरना, शॉपिंग, मौज मस्ती, हल्ला गुल्ला, इन सब का क्या होगा। मैं यूं ही मुंह लटकाए बैठी थी कि मेरी निगाह अपनी वालदा माजिदा के फ़िक्रमंद चेहरे पर पड़ी। खैर तो है अम्मी जान, ये इतने हसीन चेहरे पर तफक्कुर की इतनी मोटी मोटी लकीरें क्यों? मैं बवक्त ज़रूरत अम्मी के साथ जान का इजाफ़ा कर लिया करती थी। इस वक्त ये इजाफ़ा यूँ हुआ था कि किचन में बिरयानी और चपली कबाब बनने की तैयारियाँ हो रही थीं और मैं उन तैयारियों से बाइज़्ज़त बरी हो जाना चाहती थी। कुछ नहीं, उन्होंने बेजारी से मेरे सवाल का जवाब दिया और तो और मुझे किचन में जाने का नादर शाही हुक्म भी नहीं सुनाया। अम्मी और मुझे किचन में ना धकेलें, यानी मसला वाकई गंभीर था। कोई परेशानी तो थी जिसने मेरी अम्मी को परेशान कर रखा था। किचन से बचने का बाइज़्ज़त तरीक़ा पढ़ाई में मसरूफ़ हो जाना हुआ करता था, सो मैं उसी में मसरूफ़ हो गई। अगर यहाँ वहाँ फिरते या टीवी देखते हुए वो जो कहीं जो कहीं दादी देख लेती तो काम चोरी पर एक तवील लेक्चर बिला वजह मुझे सुनना पड़ता। ऐसे हर मौके पर जब मुझे किचन से जान छुड़वानी होती, मेरा मुस्तकबिल बईद में कभी ना कभी होने वाला कोई गैर एलानिया टेस्ट मेरी मदद कर दिया करता था। मेडिकल की मुश्किल पढ़ाई है, कोई मजाक नहीं। मुझे पढ़ते देखकर अम्मी तो अम्मी, दादी जैसी मुतल्लिकुल अनान शख्सियत भी खामोशी इख्तियार कर लिया करती। हनी की वापसी शाम सात बजे हुई। मुझे उनसे बातें करने का मौका नहीं मिल रहा था। दादी और अम्मी उनसे बातों में मसरूफ़ थे। अब्बा और मैं अपनी बारी के इंतज़ार में खामोश बैठे थे। दादी को इस्लामाबाद और रावलपिंडी के न जाने किन किन रिश्तेदारों की खैर और आफ़ियत की फ़िक्र थी, तो अम्मी को नानी और दोनों मामुओं की तफसीली खैरियत मालूम करनी थी। अभी दादी और अब्बा यहाँ मौजूद थे। अगर वो ना होते तो अम्मी मामुओं से भी पहले मामियों की खैरियत खालिसतन नंदों वाले तंजिया लहजे में ज़रूर दरियाफ्त करती। बावजूद इसके कि हनी अम्मी को उनके मतलब के जवाब ना देती, उन्हें अपनी भाभियों में कोई ख़ास बुराइयां नज़र नहीं आती थी, जबकि अम्मी और बड़ी खाला को वो अव्वल दर्जे की चालाक और कामचोर लगा करती थी। उनके भाइयों को काबू में कर लिया। भाई ईद की ईद सलाम दुआ के अलावा बहनों की खैरियत तक नहीं पूछते। वैसे इस किस्म की शिकायतें फुप्पो को अम्मी से भी थी, बल्कि हनी का मेरी मंगनी पर पहला तबसरा भी यही था कि फुप्पो मुझे अपनी बहू बनाकर ज़रूर अम्मी से सारे पुराने हिसाब किताब करने का इरादा रखती हैं। अब अपनी बारी का इंतज़ार करते करते इस खालिस रिवायती गुफ्तगू से बेजार होकर अपने कमरे में चले गए।
अजान के साथ ही दादी भी फ़ौरन वहाँ से उठ गई। वो ईशा की नमाज़ के साथ ही फ़ौरन नमाज़ अदा कर वो ईशा की अजान के साथ ही फ़ौरन नमाज़ अदा कर लिया करती थी। उसके बाद फिर उन्हें पूरे दो घंटे जम कर टीवी के सामने बैठना और ड्रामे देखना होता था। बकौल अम्मी के इस उम्र में भी मुसल्ले पर उनका दिल नहीं लगता था। रात आठ बजे से ग्यारह बजे तक का टाइम हमारे टीवी लाउंज में दादी का टाइम हुआ करता था। अगर किसी को इस चैनल पर कोई एतराज़ था और वो अम्मी, अब्बा, डॉक्टर चाचू और ख़ुद दादी की तरह अपने अपने कमरों में टीवी रखता था तो अपनी मर्ज़ी से जो चाहे अपने कमरे में जाकर देख सकता था। और अगर मेरी तरह वो गरीब मिस्कीन था तो या तो अम्मी अब्बू के बेडरूम में जाकर टीवी देख ले, या फिर सब्र शुक्र करके किसकी सास ने किसकी बहू से क्या कहा और किसकी नंद ने किसकी भाभी से क्या सुना, किस्म के ड्रामे बर्दाश्त करे। दादी के जाते ही अम्मी हनी की तरफ़ मुतवज्जा हो गईं। तुमने आखिर क्या सोचा है हनी? हनी अपने असल नाम हानिया बानो से घर में बहुत कम पुकारी जाती। उन्हें तमाम करीबी अहबाब हानी कहते थे, सिवाय मेरे, जिसने बचपन में ही हानी के बजाय उन्हें हनी कहना पसंद किया था। और फिर मेरी देखा देखी मेरे तीनों छोटे भाइयों ने भी उन्हें हनी ही कहना शुरू कर दिया था। किस बारे में अपिया? हनी को भी स्टार प्लस पर चलने वाले इंडियन सोप्स बहुत पसंद थे और वो इस वक्त उसी नौयत का कोई ड्रामा देखने में महव थी। मुझमें और हनी में वाहिद इख्तलाफी चीज़ यही थी। खुद उनका तो ये हाल था कि अगर किसी वजह से किसी ड्रामे की कोई किस्त नहीं देख पाती तो रात में जाग कर या अगले रोज़ दोपहर में जब दोबारा ड्रामा आता तब देख लिया करती। तुम्हारी शादी की बात कर रही हूँ मैं, आखिर कब तक ऐसे ही फिरती रहोगी? अम्मी को कितनी फ़िक्र है तुम्हारी शादी की। अब अगर अल्लाह ने अच्छी शक्ल दे दी है और अच्छे रिश्ते आए चले जा रहे हैं तो इसका ये मतलब तो नहीं कि ये सिलसिला हमेशा जारी रहेगा। कुछ होश के नाखून लो, तुम्हारे साथ की सब लड़कियाँ कब की ब्याही गईं? खुद तुम्हारी सब दोस्तें अरसा हुआ अपने अपने घरों की हो गई। मुझे शीना मिली थी थोड़े दिन पहले एक पार्टी में। गज़ब खुदा का, तुम्हारी बचपन की दोस्त चार बच्चों की माँ बन गई है और अब अगर उसके ससुराल में फैमिली प्लानिंग का नज़रिया अभी तक मुतारफ़ नहीं हुआ तो इसमें मेरा क्या कसूर है? हनी ने अम्मी की बात काट कर मासूमियत से पूछा। मुझे बेसाख्ता हँसी आ गई और अम्मी ने झट मुझे घूर कर देखा। तुम क्या यहाँ बड़ों के बीच बैठकर दांत निकाल रही हो? जाकर किचन में सलाद बनाओ। काम की ना काज की। काम की बात आते ही किताबें खुल जाती हैं और जैसे ही काम ख़त्म हुआ, किताबें भी बंद। अम्मी ने हनी पर आता गुस्सा मुझ मासूम पर उतारा। अम्मी अपनी मर्ज़ी और मौका महल के लिहाज से मेरी छोटाई बड़ाई में तब्दीली करती रहती। कभी मैं बहुत छोटी हो जाती और कभी बहुत बड़ी। बच्ची नहीं रही हो अब तुम। तुम्हारी उम्र में मैं तुम्हारी माँ बन चुकी थी। अगर नानी ने सोलह साल की उम्र में बेटी ब्याह दी और सत्रहवें साल में मैं पैदा हो गई तो इसमें भी मेरा कसूर था। वैसे हमारी नानी भी अजब है, या तो बहुत जल्दी करती हैं या बहुत देर। अगर वो सोलह और बत्तीस का औसत निकाल लें तो बेटियों की शादी की सही उम्र निकल आती। फिर मुझे सोलह साल की शादी और सत्रह साल में माँ बनने का ताना भी ना सुनना पड़ता।
मगर क्या करें, नानी का हिसाब है ही कमज़ोर। मेरी छोटाई बड़ाई में तब्दीली वाले इस मनमाने असूल की जीती जागती मिसाल मेरी छः माह कबल होने वाली मंगनी है। खैर, उस मंगनी का किस्सा मैं अभी कुछ देर बाद आपको सुनाती हूँ। ज़रा हनी और अम्मी की गुफ्तगू का बाकी हिस्सा तो सुन लो। कुछ खबर है तुम्हें? शीना की बड़ी बेटी छठी क्लास में पढ़ रही है। छठी क्लास की बच्ची दस ग्यारह साल की तो लाजमी होगी। दस साल की भी अगर उसकी बेटी है तो इसका मतलब है उसकी शादी को कितने साल हो गए होंगे? पूरे ग्यारह हो गए होंगे अपिया। अब ऐसा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में तो हो नहीं सकता कि दस साल की बेटी हो और शादी को आठ साल हुए हों। हनी इस वक्त जानबूझकर अम्मी को जिद कर रही थी। अपनी शादी की बात पर वो यूं ही सामने वाले को गुस्सा दिलाकर बात ख़त्म करवा दिया करती। हानी, मैं बहुत सीरियस हूँ और तुम्हारे ये बेखुदा और थर्ड क्लास मजाक सुनने के मूड में कतन नहीं हूँ। अम्मी ने गज़बनाक निगाहों से उन्हें घूरा। मैं भी सीरियस हूँ अपिया, और ये समझने से कासिर हूँ कि शीना की इस बात पर आपको ऐतराज़ है। उस गरीब के चार बच्चों पर, उसकी बड़ी बेटी के दस साल के होने पर या छठी क्लास में पढ़ने पर। अब पढ़े लिखे माँ बाप की बेटी है, क्या स्कूल का मुंह भी ना देखे मासूम? अम्मी के चेहरे से साफ जाहिर था वो हनी का सर फाड़ देने की अपनी सोच को किस मुश्किल से अमली जामा पहनाने से रोक रही थी। मैं किचन के दरवाजे के पास खड़ी उस गुफ्तगू को एंजॉय कर रही थी। अम्मी गुस्से में वहां से उठी और हनी फ़ौरन टीवी स्क्रीन की तरफ मुतवज्जा होकर, ये बच्चा तुम्हारा ही है गोपाल, मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, राम किस्म का कोई डायलॉग सुनने लगी थी। इन कमबख्तों के हर दूसरे ड्रामे में सास बहू के झगड़े के बाद सबसे बड़ा मसला ही बच्चों का होता है। ये जुमला मेरा नहीं अम्मी का था और अक्सर बहुत जलकर और चिढ़कर दादी को ये सुनाया जाता था। डॉक्टर चाचू के बाद अम्मी हमारे घर में इंडियन सोप्स की सबसे बड़ी दुश्मन थी। दादी जितनी इन ड्रामों की शायक थी, बहू और छोटा बेटा उतने ही बेजार। खाने पर हनी की वजह से बिरयानी, चपली कबाब, कीमा, शिमला मिर्च, फ्रेश सलाद और खीर कस्टर्ड का एहतमाम किया गया था। देसी खानों में बिरयानी मेरी और हनी की फेवरेट थी। हनी दादी और ख़ास तौर पर डॉक्टर चाचू की मौजूदगी की वजह से तकल्लुफ़ बरत रही थी, जबकि मैं बिरयानी पर टूट पड़ी थी। अम्मी ने हनी से कुछ मुंह फुला रखा था और वो ऐसी मासूम बनी बैठी थी जैसे उनकी नाराज़गी नज़र ही ना आती हो। हनी, आप शादी से इतना भागती क्यों हैं? हम दोनों खाने के बाद वॉक करने घर से बाहर निकल आए थे। हम दोनों के दरमियान संजीदा मौज़ूआत पर गुफ्तगू कम कम ही हुआ करती थी, मगर इस वक्त मैंने वाकई उनसे ये सवाल संजीदगी से ही पूछा था। शादी बेकार की दर्द सरी है, ख्वामख्वाह एक लंगूर को अपने सर पर सवार कर लो। आपको क्या खाना है, क्या पहनना है और कब सोना है और कब जागना है, इतने बुनियादी इंसानी हकूक़ पर भी एक दूसरे फ़र्द की इजारादारी हो जाए। ला हौला वला कुव्वता।
पता नहीं लड़कियों को शादी में क्या चार्म नज़र आता है। ये शीना को ही देख लो, हमारे कॉलेज की सबसे नाजुक अंदाम लड़की हुआ करती थी। क्या फ़ैशन चल रहा है, कौन से कलर्स इन हैं और मेकअप की क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं, सब हम उससे ही सीखते थे। और अब देखो उसे, मोटी भैंस जैसी तो हो गई है, छिपकली की दुम जैसे बाल हैं, पर उन्हें कटवा नहीं सकती कि मियाँ को कटे हुए बाल पसंद नहीं। ट्राउज़र और चूड़ीदार पजामे पसंद होने के बावजूद नहीं पहन सकती कि सरताज उन्हें नापसंद करते हैं। ले देकर कसर बच्चों ने पूरी कर दी है। उससे भी कभी मिलो तो आधे घंटे बात करके ही मेरे सर में दर्द होने लगता है। इस आधे घंटे में कुछ देर मियाँ जी के दुखड़े रोएगी, कुछ देर बच्चों की बीमारियों और पढ़ाइयों के दुखड़े और मसाइल सुनाए जाते हैं और बाकी वक्त सास तंदों की गीबतें। अल्लाह मुआफ़ करे। हनी के मुंह से इस किस्म की बातें मैं पहले भी बेशुमार दफ़ा सुन चुकी थी, बल्कि जब तक मेरी मंगनी नहीं हुई थी मुझ पर हनी की इन बातों का काफ़ी असर भी हो जाया करता था। मगर अब मेरी सोच ज़रा तब्दील हो गई थी। मैं हनी से मुख्तलिफ अंदाज में सोचने लगी थी। अगर शादी ऐसा लड्डू है जिसे खाकर भी पछताया जाता है और ना खाकर भी, तो खाकर ही पछता लिया जाए। कम अज़ कम ये क्यूरियोसिटी तो नहीं रहेगी कि इस लड्डू का जायका कैसा होता है। फिर भी हनी, मेरा दिल चाहता है आप शादी करें। दुल्हन बनकर आम सी शक्ल की लड़कियां इतनी खूबसूरत लगती हैं, फिर आप तो ना जाने क्या गज़ब ढाएंगी। मैंने तसव्वुर में हनी को दुल्हन के रूप में देखते हुए अपनी मासूमाना सी बचकाना सी ख्वाहिश का इजहार किया। मेरी चंदा, मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश ज़रूर पूरी कर देती, मगर मसला ये है कि फ्रेडरिक शादी कर चुका है और उसके सिवा मैं किसी और से शादी करना नहीं चाहती। हाय फ्रेडरिक, ये फ्रेडरिक कौन है? मैं एक पल के लिए कुछ समझ भी ना पाई, जबकि हनी बड़ी संजीदा निगाहों से मुझे देखते हुए कहने लगी, हाँ यार फ्रेडरिक, डेनमार्क का क्राउन प्रिंस। इडियट ने मैरी डोनाल्डसन से शादी कर ली। सोचो, अगर वो ऑस्ट्रेलिया की मैरी डोनाल्डसन को शादी के लिए पसंद कर सकता था तो पाकिस्तान की हानिया बानो को क्यों नहीं? हनी आप भी ना बस। मैं उनकी शरारत पर खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। यार निगी, सोने से पहले एक दफ़ा फिर बिरयानी खाएंगे। खाने के वक्त तेरे चाचू की वजह से खामखा मुझे बन बन कर पुरतकल्लुफ़ तरीके से खाना पड़ा था। इतने मज़े की बिरयानी अपिया ने बनाई है। जब हम दोनों साथ मिलते तो इसी तरह रात में जागकर बातें करने के दौरान खाने पीने का शुगल भी करते थे। और कुछ ना होता तो बस पॉपकॉर्न और ड्राई फ्रूट्स तो होते ही थे। निगी, मुझे तेरे बिग शो से मिलने की बहुत बेचैनी है। काफ़ी साल पहले देखा था, उस वक्त तो शायद वो स्कूल में पढ़ता था, अब तो बहुत बदल गया होगा। हम पेप्सी की डेढ़ लीटर वाली बोतल सामने रखकर बैठे थे। बिरयानी खाई जा चुकी थी। पक्के शराबी और नशेड़ियों की तरह जैसे ही ग्लास खाली होता हम उसमें मज़ीद पेप्सी उंडेल लेते। मेरे खुशगवार मूड का सत्यानाश करने को न जाने हनी को इस वक्त वो क्यों याद आ गया था। कुछ खास नहीं, तब भी मोटा था और अब भी मोटा है। और मिल आप बिल्कुल लीजिएगा, मौसूफ हर दूसरे दिन यहाँ पाए जाते हैं। मैंने बुरा सा मुंह बनाकर जवाब दिया।
मौसूफ हर दूसरे दिन यहाँ क्यों पाए जाते थे, ये हनी ने इसलिए नहीं पूछा था क्योंकि ये बात वो पहले से जानती थी। एक तो आपकी ज़बरदस्ती उठाकर मंगनी कर दी जाए, ऊपर से जिससे की जाए वो आपको कुछ खास खास भी ना डालता हो, तो दिल पर क्या गुजर सकती है, इसका अंदाज़ा वही लड़की लगा सकती है जिन्हें इस सूरत हाल से वास्ता पड़ा हो। मैं बेचारी अच्छी भली हमेशा की तरह अपनी छुट्टियां इंजॉय करने नानी के घर गई हुई थी। मेडिकल कॉलेज में दाखिला हो जाने की खुशी भी इस बार शामिल थी, इसलिए वहाँ हमेशा से भी ज़्यादा इंजॉय किया। यहाँ मेरे पीछे क्या खिचड़ी पकी और कब पकी मुझे बिल्कुल पता न चला। पता तो उस वक्त चला जब मैं इस्लामाबाद हनी के साथ खूब घूम फिर कर मौज मस्ती करके कराची वापस लौटी और अपनी बात तय कर दिए जाने की इतलाह सुनी। मुझसे पूछने की जहमत तो क्या की जाती, बस एक रस्मी सी इतलाह दे दी गई। गोया मेरे ऐतराज़ या इनकार का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता था। जब मेरी चीखो पुकार और एहतजाज को अम्मी ने कोई अहमियत नहीं दी तो मैंने इस्लामाबाद नानी को फ़ोन खड़काया। आपकी बेटी और दामाद ने मेरा जीना दोभर कर दिया है। अभी मैं ढंग से अपने मेडिकल कॉलेज में दाखिले की खुशी भी नहीं मना पाई हूँ और उन्होंने मेरी सारी खुशी लेकर ही बर्बाद कर दी। मैंने रोते हुए अपना मुद्दा बयान किया। दिमाग ख़राब हो गया है क्या सिद्दीक़ा का? नानी ने गुस्से से कहा। जब वो अब्बा पर किसी वजह से खफा होती तो उन्हें साजिद की बजाय सिद्दीक़ी ही कहा करती थी। नानी ने अब्बा से कब और क्या कहा मुझे नहीं मालूम। हाँ अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि उस रात अब्बा ने मुझे दादी के कमरे में बुलवा लिया। वहाँ दादी और अम्मी के अलावा डॉक्टर चाचू भी मौजूद थे। हमने सुना है हमारी बेटी को इस रिश्ते पर ऐतराज़ है। बाद में अम्मी से चाहे जितनी भी डांट पड़ती कि अब्बा के सामने इतनी बेशर्मी से अपनी शादी मंगनी की बात क्यों की, मगर इस पल में बेसाख्ता रूहान सी आवाज़ में बोल पड़ी, अब्बा आपने देखा है ना अली को, इतना तो वो पेटू है, आपकी नाजों पली बेटी तो रोटियां थोप थोप कर ही ख़त्म हो जाएगी। खाने से उसे इश्क था, लगता था वो ज़िंदा ही खाने के लिए है। पढ़ने और खाने के सिवा उसे ज़िंदगी में कोई तीसरा काम नहीं था। मेरी नाजों पली बेटी को रोटियां क्यों थोपनी पड़ेंगी? फुप्पो के घर के कुक का क्या हुआ? अब्बा ने महसूस निगाहों से मुझे देखा। डॉक्टर चाचू बैठे मुस्कुरा रहे थे, जबकि दादी और अम्मी मुझे घूर रही थी। डॉक्टर चाचू का वो फेवरेट था, इसलिए उनसे इस मामले में मदद की कोई तवक्का ना थी। अब्बा वो इतना मोटा भी तो है, पूरा का पूरा बिग शो। मैं ठिनकी, ये क्या बला है? दादी ने मुझे घूरते हुए अब्बा से पूछा, जो बाकायदा कहकहा लगाकर हंस पड़े थे। अब्बा के सामने जितनी बोदी और बेढंगी दलीलें मैंने उस मंगनी की मुखालिफत में पेश की थी, उनका नतीजा यही निकलना था कि उसी इतवार को बाज़ाब्ता तौर पर मंगनी की रस्म अदा कर दी जाए। मंगनी की रस्म भी इतने ही दकियानूसी तरीके से अंजाम दी गई थी। यहाँ फुप्पो और अंकल ने आकर मुझे अंगूठी पहना दी और वहाँ अम्मी बाबा ने जाकर अली को अंगूठी पहना दी। अब लकीर पीटने और गम मनाने का क्या फ़ायदा था? मंगनी मेरी होना थी सो हो चुकी थी। मैंने इस रिश्ते के साथ समझौता कर ही लिया था। मेरी दोस्तों के तबसरों ने इस सिलसिले में मेरी काफ़ी मदद की थी। उन सब का कहना था कि वो खासा गुड लुकिंग है, बस थोड़ा सा ओवरवेट है, अगर वो अपना वज़न कम कर ले तो बाकी सब ठीक है। उस जैसे मोटे भालू को मेरी जैसी नाजुक और प्यारी सी लड़की मिल रही थी, उसे तो मेरे आगे पीछे फिरना चाहिए था।
मगर यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही थी। बतौर कज़न हमारी कोई बहुत शानदार किस्म की दोस्ती नहीं थी। बावजूद इसके कि वो हर दूसरे रोज़ हमारे घर में मौजूद हुआ करता था। उसका हमारे घर इतनी कसरत से आना उसके उसके दोनों इश्कों की वजह से था। जी हाँ, उसके दो ही इश्क थे, एक बेतहाशा खाना और एक बेतहाशा पढ़ना। और यहाँ उसके ये दोनों इश्क अम्मी और डॉक्टर चाचू के ज़रिए पूरे होते थे। हमारी अम्मी को पता नहीं वो क्यों इतना पसंद था, उसे पका पका कर खिलाकर बल्कि ठुसवा कर बड़ी खुश हुआ करती। उसकी पेटू शक्ल देखते ही लहजे में शहद घोल कर, बेटा निहारी पका रही हूँ, खाकर जाना, जैसा कोई जुमला कहती और बेटा बगैर किसी तकल्लुफ़ के वाकई खूब पेट भर कर और निहारी की ढेर सारी तारीफ़ें करते हुए खाना खाकर ही जाता। डॉक्टर चाचू से वो पढ़ाई में बहुत मदद लिया करता था। कभी उसे उनसे कोई रेफरेंस बुक दरकार होती और कभी क्लास में टीचर की कोई बात पल्ले नहीं पड़ती तो उनसे आकर समझ ली जाती। वो डीएमसी में मुझसे दो साल सीनियर था। मंगनी हो जाने के बाद भी उसकी आमद इन्हीं दो वजूहात के तहत होती। मंगनी से पहले तक तो ये सब ठीक था, मगर मंगनी के बाद तो ऐसा नहीं होना चाहिए था ना। हम कजिन्स थे, हमारे एक दूसरे को फ़ोन करने पर, मिलने पर पाबंदी का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने अपनी दोस्तों से सुना था कि लड़के अपनी मंगेतरों को मंगनी की रात या उसके अगले रोज़ लाजमी फ़ोन करते हैं। यहाँ तो इतना करीबी रिश्ता था, वो फ़ोन के बजाय ख़ुद बनफ्स नफीस आ जाता तो भी कोई एतराज़ ना करता। और वो मौसूफ़ अगले रोज़ आए भी थे, मगर मुझसे मिलने नहीं, डॉक्टर चाचू से अनाटमी की एक किताब लेने। उस बदतमीज़ को हमारे घर में मेरे सिवा सब कुछ नज़र आता था। अम्मी और डॉक्टर चाचू तो थे ही उसकी पसंदीदा तरीन, बाकी मेरे भाइयों से भी उसकी बेतकल्लुफ़ी थी और मुझसे पहले जैसी सरसरी सी गुफ्तगू। कैसी हो, पढ़ाई कैसी चल रही है, कितने फजूल और गैर मंगेतराना सवालात थे थे ना, जो साफ लगता था मेरी शक्ल देखकर अखलाकन पूछ लिए गए हैं। उसकी इन हरकतों पर मेरा दिल इतना ना जला करता अगर आसिया हमारे ग्रुप में शामिल ना हुई होती। हम पांच दोस्तें सेंट जोसेफ से एक साथ इंटर करके डीएमसी में आई थी। इंटर तक हम छः थे, मगर बेचारी हलीमा का हमारे साथ दाखिला ना हो सका तो हम पांच ही रह गए। हम पांच को दोबारा छः बेला ने हमारे ग्रुप में ज़बरदस्ती आसिया को शामिल करवा कर किया था। वो बेला के डैडी के बिजनेस पार्टनर की इकलौती बेटी थी और नई नई ग्लासगो से पाकिस्तान आई थी। बेला के डैड ने आसिया से बहुत अच्छी दोस्ती रखने और उसका ख्याल रखने की ताकीद की थी और इस ख़ास ताकीद ने हम सबको उस इतराती शक्ल को बर्दाश्त करने पर मजबूर किया हुआ था। जब भी उसे ग्रुप से अलग करने की बात होने लगती, बेला हम सबके हाथ पांव जोड़ने बैठ जाती। बहुत दिनों तक तो वो अपने ग्लासगो के किस्से सुना सुना कर ही हमारा दिमाग ख़राब करती रही। फिर अचानक ही उसका हमारी क्लास के सबसे हैंडसम और सबसे ज़हीन लड़के उस्मान से अफेयर चलने लगा। ये अफेयर इतना ज़बरदस्त और इतना ज़ोर आवर था कि थोड़े ही दिनों में उसकी शोहरत पूरे कॉलेज में फैल गई। हमारी क्लास की तकरीबन तमाम लड़कियां, ज़ाहिर बात है, आसिया से जेलस होती थी। क्लास के सबसे शानदार लड़के को उसने अपनी अदाओं के जाल में फंसा लिया था और बाकी सब बेचारियां देखती ही रह गई थी।
पोज बहुत है, ऐसी कोई हसीन भी नहीं। उस्मान का टेस्ट ही सड़ा हुआ है। ये हमारे ग्रुप की सना का बयान था, जिसे उस्मान की चॉइस से सख्त सदमा हुआ था। इन मोहतरमा का क्लास के सबसे हैंडसम और चार्मिंग लड़के को अपने काबू में किया था तो उन्हें बाकी सब लड़कियों से बिलअमूम और हमारे ग्रुप से मेरे अलावा बिलखुसूस ख़तरा भी लाहक रहा करता था। अपने इसी ख़तरे को दूर करने और हम सबको ये बावर करवाते रहने के लिए कि इस मफतूहा ज़मीन पर कोई और झंडा गाड़ने की कोशिश ना फरमाए, वो इस किस्म की बातें किया करती। कल तुम लोगों के बहनोई ने फ़ोन पर दो घंटे मुझसे बातें की। रिसीवर पकड़े पकड़े मेरा हाथ दुख गया। बहनोई कह देने से कौन सा मुतासरीन उस्मान ने सुधर जाना और उसे मीठी मीठी निगाहों से देखना छोड़ देना था। बहनोई वाले रिश्ते की नाकामी पर उसने उस्मान को हम सबका भाई बना दिया और फिर गुफ्तगू कुछ यूँ होने लगी। तुम्हारे भाई कितने खुशकिस्मत हैं, उन्हें मुझ जैसी खूबसूरत लड़की इतने आराम से मिल गई है। सकीना जो हमारे ग्रुप की सबसे मुंहफट लड़की थी, उसने चिढ़कर एक बार आसिया से बोल ही दिया, हमारा दिमाग ख़राब नहीं हो गया जो इतने हैंडसम लड़के को अपना भाई बना ले, तुम उसे हमारा क्लास फेलो ही रहने दो। इस बात के बाद उसे सकीना से सबसे ज़्यादा ख़तरा लाहक रहने लगा। सना ने आसिया के बारे में एक और दिलचस्प बात भी बताई थी। सुबह मैं तुम लोगों से पहले आ गई थी। आसिया कॉरिडोर में सतून से टेक लगाकर खड़ी थी। मैंने उसके पास जाकर खड़ मैं उसके पास जाकर खड़ी हुई तो सलाम दुआ करते ही वो मुझसे कहने लगी, यार सना प्लीज़ माइंड मत करना, मैं इस वक्त यहाँ उस्मान से बहुत ज़रूरी बात करने के लिए खड़ी हुई हूँ। वो तुम्हें मेरे साथ खड़ा देखेगा तो यहाँ आते ही हिचकिचाएगा। ही इज़ वेरी शाय यार। सना ने आसिया के इतराते हुए लहजे की हूँ बहू नकल उतारी। सना के बताने के बाद हम सबने उस चीज़ को ख़ास तौर पर नोट करना शुरू किया तो पता चला कॉरिडोर में सतून से टेक लगाकर खड़ा होना उसका उस्मान को अपने पास बुलाने का इशारा हुआ करता था। जब वो क्लास के दीगर लड़कों के हजूम में घिरा हुआ होता और इतने सारे लड़कों में घुस कर वो उसे बुला नहीं पाती। हमने गौर किया तो पता चला उधर वो सतून के पास पहुंचती है और इधर वो दुम हिलाकर सीधा उसके पास। क्या निशानी बनाई थी मोहतरमा ने। उस्मान जब एक ही सेकंड में गुलाम के लिए क्या हुक्म है मलिका आलिया जैसे अंदाज में उसके पास पहुंचता तो मैं बेसाख्ता आसिया का अपने साथ मवाजना करने लगती। ये तो सिर्फ चक्कर चला रही है, जबकि मेरी तो बाकायदा मंगनी हुई है। और मेरे मंगेतर साहब सतून, दीवार, खिड़कियाँ, सीढ़ियाँ, इन सबको तो छोड़ें, अगर मैं वर्ल्ड ट्रेड सेंटर जब वो सलामत था उसके रूफ पर, उसकी वॉल पर से लटक कर भी खड़ी हो जाती और वो उस वक्त अम्मी के हाथों की पकी निहारी खा रहा होता तो कहता, पहले मैं निहारी खा लूँ फिर आकर तुम्हारी बात सुनता हूँ। उससे अगर निहारी और मुझ में से किसी एक को चुनने को कहा जाए तो वो निहारी को चुनता। मेरे मंगेतर को मुझसे ज़्यादा निहारी, पाए, हलीम और बिरयानी से प्यार था। क्या ये बात दिल जलाने वाली नहीं थी?
कॉलेज में मैं उस्मान को गुलामों की तरह आसिया के आगे पीछे फिरते हुए उसे तुम्हारे बहनोई कह रहे थे, तुम्हारे भाई ने ये कहा कहते सुनती और घर पर उस मोटू को खुद को नज़रअंदाज करते देखती। मैं इन बातों पर ही जली बैठी थी कि अभी पिछले महीने जो ईद आकर गुजरी थी, उसने मेरी रही सही सब उम्मीदों पर पानी फेर दिया। ईद की सुबह मैं अपने कमरे में तैयार हो रही थी, जब रोहेल कमरे के दरवाजे से मुझे छेड़ता हुआ गया। जल्दी से नीचे आ जाएँ बच्चों, बिग शो अपनी मंगेतर से ईद मिलने तशरीफ़ ला चुके हैं। हाथ में एक पैकेट भी है, लगता है आपके लिए कोई गिफ्ट आया है। मैं जल्दी जल्दी अपनी तैयारी मुकम्मल करके भागती हुई नीचे आई थी और वहाँ सिवाय घर के अफराद के कोई ना था। अभी कोई आया था क्या? मैंने अम्मी के साथ किचन में आते हुए मासूमियत से बनकर पूछा। हाँ, अली सबको सलाम करने आया था। ईद के दिन बड़ों को जाकर सलाम करना, उनसे दुआएं लेना, अब तो सारी पुरानी रिवायतें ख़त्म होती जा रही हैं। चलो, हमारी फैमिली के बच्चों में इस चीज़ का शऊर है, यही गनीमत है। क्या वो मामू और मुमानी को सलाम करने आया था? और वो पैकेट अपनी किसी गर्लफ्रेंड के लिए ख़रीदा होगा। उस मोटे भालू की कौन लड़की गर्लफ्रेंड बनेगी? खैर, इस दुनिया में बदज़ौक लड़कियों की कोई कमी नहीं है। इसकी मिसाल कॉलेज की वो बहुत सी लड़कियां हैं जिनसे मौसूफ़ की गाड़ी छनती है। ईद वाले इस मौके के बाद मैंने भी मैकडोनल्ड के इस बिग मैक हज़ार दफ़ा लानत भेजी और अपनी ज़िंदगी में मगन हो गई। मैं कोई ऐसी गई गुजरी तो थी नहीं जो उसके आगे पीछे जो उसके आगे पीछे फिरूं। भाड़ में जाए वो। अब वो घर आता तो मैं उसे उससे भी ज़्यादा नज़रअंदाज करती। कॉलेज में सामना होता तो पास से ऐसे गुजर जाती जिससे देखा तक ना हो, और अगर कभी उसकी फ़ोन कॉल रिसीव करती तो उसके मैं अली बोल रहा हूँ कहते ही उसे होल्ड करवा कर डॉक्टर चाचू, दादी या अम्मी को बुलाकर ले आती। छः महीने की हमारी मंगनी में न जाने में कितनी हज़ार बार उस पर लानत भेज चुकी थी और न जाने अपना कितना लीटर खून जला चुकी थी। सुबह नाश्ते के वक्त एक गदर मचा था। रोज़ सुबह हमारे घर ऐसा ही भूचाल आया होता। जब तक कि रोहेल अपने कॉलेज और बहरोज़ और मुबशिर अपने स्कूल न चले जाते, ये तूफ़ान यूं ही सब कुछ हिलाए रखता। टीवी भी नाश्ते के दौरान देखा जाता कि अब्बा और डॉक्टर चाचू नाश्ते के दौरान अखबार की सुर्खियों पर नज़र दौड़ाने के साथ साथ टीवी पर खबरें सुनना भी पसंद करते थे। लोगों के शोर में टीवी का शोर भी मिल जाता तो वाकई घर मैदान जंग लगने लगता। सास भी कभी बहू थी कि तुलसी चांदनी चौक से हार गई। टीवी पर यह खबर सुनते ही दादी का मूड ऑफ हो गया। ये कौन ज़ात शरीफ है? डॉक्टर चाचू ने दादी के लटके मुंह को ताज्जुब से देखकर मुझसे पूछा। मैं दादी की ही बदौलत बगैर किसी ख्वाहिश के स्टार प्लस के तमाम ड्रामों की मुकम्मल मालूमात रखा करती थी, इसलिए डॉक्टर चाचू के इस्तफसार का फ़ौरन जवाब दे दिया। हनी भी इस खबर को काफ़ी गौर से सुन रही थी, लेकिन उनके चेहरे पर दादी जैसा गम व मलाल नहीं था। मुझे पता था इन, इन तमाम सोप्स में हनी को हीरोइन से नहीं बल्कि नेगेटिव किरदारों से हमदर्दी हुआ करती थी। उनकी अजीब सी सोच थी। हर फिल्म, हर ड्रामा और हर कहानी में उन्हें मुस्बत किरदार से ज़्यादा मनफी किरदार पर प्यार आया करता था।
मसलन आप अगर अकबरी असगरी जैसे मशहूर और मारूफ किरदारों को ही ले लें तो उन्हें अकबरी बहुत स्वीट और बड़ी क्यूट लगती और असगरी वो घुन्नी, मीसनी, मक्कार और न जाने क्या क्या लगा करती। जीत जाती बेचारी, वहाँ की औरतों की भलाई के लिए ही कुछ काम कर लेती। दादी नाश्ता छोड़ छाड़ फ़िलहाल ये गम मनाने में मसरूफ़ थी। हानी, तुम्हें अपनी कुछ फ़िक्र है कि नहीं? अब तो तुमसे चौदह साल छोटी तुम्हारी भांजी तक की मंगनी हो गई। अम्मी ने रात वाला मौजू एक बार फिर शुरू किया। सब लोगों के चले जाने के बाद अब नाश्ते की मेज़ पर अम्मी, हनी और मैं ही रह गए थे। मुझे आज कॉलेज कुछ देर से जाना था। हनी ऑफ़िस जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी, मगर अम्मी ने सबके जाते ही जो ये मौजू फिर से छेड़ा तो उन्हें रुकना पड़ा। अब ये आपको क्या हो गया है? आप मुझे इतना बेखबर समझती हैं कि मैं अपनी लाडली भांजी की मंगनी तक से लाइल्म हूँ, या आपको मेरी यादाश्त पर कुछ शुबा है? कल शीना की शादी और उसके बच्चों के बारे में मुझे मालूमात फराहम कर रही थी, आज निग्गी के बारे में। यकीन करें मेरा हाफिज़ा बफज़ल ताला बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। पता है हमारे ऑफिस में जो अकाउंट्स मैनेजर हैं वो इस बात पर क्या कहते हैं? उन्होंने कोई गुलफशानी शुरू की ही थी कि अम्मी ने उन्हें नाराज़गी से चुप करवा दिया। नहीं सुनने मुझे तुम्हारे accounts manager, computer operator, MD और प्यून के किस्से। सारी ज़िंदगी क्या यही किस्से सुनाती रहोगी कि तुम्हारे एमडी ड्रेसिंग कितनी उम्दा करते हैं और तुम्हारा प्यून चाय कितनी बुरी बनाता है। अब मैं तुम्हारे मुंह से तुम्हारी सास नंदों की बुराइयां और तुम्हारे मियाँ की शिकायतें, तुम्हारी इतनी मेहनत के बावजूद उसे तुम्हारे हाथ का पका खाना पसंद नहीं आता जैसे किस्से सुनना चाहती हूँ। अम्मी बहुत संजीदा और गुस्से में थी, मगर उनके गुस्से से कही गई इस बात ने मुझे और हनी दोनों को हंसने पर मजबूर कर दिया था। हनी खूब खिलखिला कर हंसी थी, जबकि मैं अम्मी के गुस्से के पेश नज़र सर झुकाकर मुस्कुराहट जब्त कर रही थी। अपिया, मैं आपको अपना सच्चा हमदर्द और खैर ख्वाह समझती थी। आज पता चला आप मेरे मुस्तकबिल के कितने सुहाने सपने देखा करती हैं। एक तो मैं किसी लंगूर के लिए खाना पकाऊं, वो भी बहुत मेहनत करके, ऊपर से वो उसमें मेन मेख निकाले, सर ना फाड़ दूं मैं ऐसे खबीस का। अव्वल तो ऐसा वक्त मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं आना, और अगर आ भी गया तो मैं मजलूम औरतों की तरह आपसे शिकायतें करूंगी। उस इडियट का दिमाग ना ठिकाने लगा दूंगी दो सेकंड में। हनी अम्मी को अफसोस भरे निगाहों से देखते हुए उठी और अपना बैग कंधे पर डाला। बखुशी अपिया, हनी कवारी ही भली। उन्होंने अपनी उर्दू दानी का सबूत देते हुए अम्मी के कहर व गज़ब को मज़ीद बढ़ाया। तुमसे बात करना पत्थर से सर फोड़ने के मुतरादिफ है। अच्छा किया जो मैंने निगी के इंटर करते ही मंगनी करवा दी, वरना तुमसे इतना दोस्ताना और याराना उसे भी तुम्हारे जैसा ही बना देता। काश अम्मी ने भी तुम्हारी मैट्रिक इंटर के दौरान मंगनी और झटपट शादी करवाई होती, उस वक्त अब की तरह खुद सर तो ना होती। हनी ने मज़ीद रुकना और इस गुफ्तगू को तूल देना मुनासिब नहीं समझा था। वो पहले ही ऑफिस के लिए लेट हो रही थी। अल्लाह हाफिज़ अपिया, बाय निगी। वो हम दोनों को हाथ हिलाती डाइनिंग रूम से बाहर निकल गई।
देखा तुमने इसे किस तरह बात टाल कर चली गई है? इससे शादी की बात की जा सकती है? और उधर तुम्हारी नानी ने फ़ोन पर मुझे हुक्म सुनाया है कि मैं उसे शादी के लिए राज़ी करूँ और इसके लिए एक अदद मुनासिब सा रिश्ता भी तलाश करूँ। रिश्ते का ऐसा कोई मसला नहीं, पर इनसे कौन मगजमारी करे? मेरे भेजे में इतना दम नहीं कि इसकी ऊट पटांग बातें सुन सकूँ। अम्मी को कितनी फ़िक्र है इसकी शादी की, इस अहमक को कोई एहसास ही नहीं। आज अगर रिश्ते मिल रहे हैं तो चंद सालों बाद तो कोई पूछेगा भी नहीं। पता नहीं क्या सोचे बैठी है। अम्मी वाकई इस वक्त काफ़ी परेशान लग रही थी। बात थी भी परेशानी की। अपनी छोटी बहन का अगर वो घर बसा हुआ देखना चाहती थी तो ये कोई नाजायज़ ख्वाहिश थोड़े ही थी। वाकई हनी को शादी कर लेनी चाहिए। आफ्टर ऑल शादी कोई इतनी बुरी चीज़ भी नहीं जिससे हनी इस कदर चिढ़े। मैंने दिल में सोचा, एक तरफ हनी ने परेशान कर रखा है तो दूसरी तरफ तुम्हारे अब्बा ने। उन्हें अपने लाडले भैया की शादी की फ़िक्र है। कह रहे थे क्या बुढ़ापे में शादी करेगा, उसके बच्चों की स्कूल फीस उसकी पेंशन से जाया करेगी। अम्मी बर्तन समेटती मेज से उठी। सारे के सारे पागल और खपती हमारी ही फैमिली में पैदा होने थे। अम्मी बड़बड़ाते हुए किचन में चली गई। सारे के सारे पागल और सारे के सारे खपती। मैंने अम्मी की कही बात कुछ सोचते हुए दोहराई। मेरे जहन में एक अछूता ख्याल उभरा। पागल हनी, पागल डॉक्टर चाचू, एक पागल पागल सी फैमिली। वाओ, ज़बरदस्त। मैं अपने इस शानदार आइडिया पर उछली तो पड़ी थी। हम में से किसी के जहन में ख्याल क्यों नहीं आया था? हनी इतनी खूबसूरत, इतनी अट्रैक्टिव, डॉक्टर चाचू इतने हैंडसम, इतने काबिल और माहिर डॉक्टर, वो दोनों एक दूसरे के साथ कितने सजते। वाकई चांद सूरज की जोड़ी। मैं जोश व खरोश में डूबी ये सब सोचे ही चली जा रही थी कि मेरी खुशफहमियों के गुब्बारे से ही सोचकर फ़ौरन ही हवा निकल गई कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। अगर हनी को शादी के लिए राज़ी करना नामुमकिनात में से था तो डॉक्टर चाचू भी खासी टेढ़ी खीर थे। उनके साथ हनी वाला ये मसला तो नहीं था कि वो सिरे से शादी के ही खिलाफ थे और शादी करना ही नहीं चाहते थे। वो शादी करना चाहते थे मगर अपनी पसंद की लड़की से, और उसका मिलना कुछ सहल ना था। अपनी मनपसंद लड़की की तलाश में वो अपनी शादी लेट किए चले जा रहे थे। अम्मी कभी कभार जल कर दादी को ये सुना दिया करती कि अब बेटे के लिए लड़की नहीं बल्कि औरत तलाश करे। दादी को ये सुनकर आग ही लग जाया करती। वो अभी तक अब्बा को बूढ़ा मानने को तैयार ना थी। डॉक्टर चाचू तो वाकई खैर से अभी जवान जहान बल्कि नौजवान थे। नौजवान दादी की निगाहों में उन्हें तो सोलह साल की लड़की भी मिल सकती थी। वैसे अम्मी सास को चढ़ाने के लिए देवर के मुतालिक जो कमेंट्स दिया करती थी उनमें ज़्यादा सच्चाई नहीं थी। दादी की कम उम्र लड़की मिल जाने वाली बात से मैं सौ फीसद मुत्तफ़िक थी। खुद मेरी कितनी ही क्लास फेलोज़ और सहेलियाँ बाकायदा डॉक्टर चाचू पर आशिक थी। अगर किसी दिन ये पता चल जाता कि आज वो मुझे कॉलेज पिक करने आएंगे तो मेरा पूरा ग्रुप मेरे साथ कॉलेज के गेट के पास बाजमात खड़ा उनकी आमद का इंतज़ार किया करता। डॉक्टर चाचू भतीजी की दोस्तें समझकर उनसे बेटा करके बात करते। बेचारे को क्या पता था कि जिन्हें भोला भाला मासूम और बच्चा समझकर वो बेटा कह रहे हैं, वो मेरी चाची बनने के ख्वाब देख रही हैं।
बेला और सकीना ने तो बड़ी कमीनगी से कई बार मुझसे ये तक कहा था कि जब डॉक्टर चाचू की बीवी का चुनाव होने लगे तो अपनी मुमकिन चाचियों की फहरिस्त में मैं उन दोनों का नाम भी ज़रूर शामिल कर लूँ। लेकिन मसला ये था कि चाचियों का चुनाव करने का अहम मौका हमें मिल ही नहीं पाता था। शुरू में तो डॉक्टर चाचू ने खुद ही अपनी शादी के लिए सख्ती से ये कहकर इनकार कर दिया कि अभी वो मज़ीद तालीम हासिल करना और अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। मगर फिर जब वो लंदन से स्पेशलाइजेशन करके आ गए और उनका कैरियर भी उनकी हसब ख्वाहिश बन चुका, तब दादी और दोनों फुफियों ने इस घर की दूसरी बहू की तलाश शुरू कर दी। अब उनका इतना काबिल, लायक, फायक डॉक्टर बेटा था, उसकी होने वाली बीवी को उन्हीं की तरह काबिल डॉक्टर तो ज़रूर होना चाहिए। चुनांचा मुहावरतन नहीं, हकीकतन उन सबने जूतियाँ घिसनी शुरू कर दी। उनकी पसंद के मुताबिक लड़की मिलना इसलिए नामुमकिन था कि एक लड़की जो बहुत हसीन भी हो, अच्छी फैमिली से भी हो, उसने सिर्फ एम बी बी एस ही ना किया हो, बल्कि किसी ख़ास शोबे में स्पेशलाइजेशन भी कर चुकी हो और उम्र उसकी बीस इक्कीस से ज़्यादा ना हो, आखिर कहाँ मिल सकती थी। अभी उनकी ये तलाश जारी थी कि अब्बा को इस बात की भनक पड़ गई। वो माँ और बहनों पर खूब खफा हुए। आप लोगों में से कोई घर घर मुंह उठाकर नहीं जाएगा लड़कियां देखने। और दस तरीके हैं शादी ब्याह की, किसी तकरीब में, किसी मिलाद या सालगिरह में या किसी भी तरह की पार्टियों में लड़कियों को देखा जा सकता है। अम्मी कहती थी ये माँ बहनें भाई की शादी होने नहीं देंगी। बीस साल की उन्हें पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई डॉक्टर चाहिए थी। कोई अक्ल की बात भी थी? मगर तब कोई ये नहीं जानता था कि माँ बहनों से भी ज़्यादा अपनी शादी में रुकावट तो खुद डॉक्टर चाचू हैं। ये सबको उस वक्त पता चला जब दादी और फुफियों का बिलाखिर एक लड़की पर इत्तेफाक हो गया। वो फुप्पो के पड़ोस में रहती थी, दुबली पतली हसीन सी गायनोकोलॉजिस्ट, जिसे देखकर ये गुमान होता कि जैसे अभी अभी मेडिकल कॉलेज से पास आउट होकर निकली है। अब्बा की नसीहत और धमकी पर कान धरते किसी ने भी उसके घर वालों से रिश्ते की बात नहीं की थी। वो लोग अब ये जानते ही नहीं थे कि उनकी बेटी को इस हवाले से पसंद किया जा रहा है। सब ये चाहते थे कि डॉक्टर चाचू भी एक बार उसे देख ले, फिर रिश्ते की बात चलाई जाए। फुप्पो ने ज़बरदस्ती अपने घर पर एक गेट टुगेदर का एहतमाम किया और वहाँ उसकी पूरी फैमिली को भी मदऊ किया। वहाँ उन्होंने उन दोनों डॉक्टर्स का आपस में तारुफ करवाया और उन्हें बाहम गुफ्तगू का मौका भी फराहम किया। वो इतनी हसीन थी कि कोई अहमक ही उनसे शादी से इनकार कर सकता था और हमारे चाचू मोहतरम ने अपनी हमाकत का बड़े आराम से ऐलान कर दिया था। वो इंडियन फिल्मों की शौकीन है। चाचू ने ये बात इस तरह बताई गोया कहना चाहते हूँ वो शराब की शौकीन है। मैंने उससे उसकी हॉबीज़ पूछी तो पता चला उसकी वाहिद हॉबी इंडियन फिल्में देखना है। वो शाहरुख खान की हर हर फिल्म पाँच पाँच बार देख चुकी है। डॉक्टर चाचू ने उस रात घर आकर दादी के इस्तफसार पर जब ये जवाब दिया तो सबके मुंह खुले के खुले रह गए। वो इंडियन फिल्मों को सख्त नापसंद करते थे।
माँ सिवाय उन पुरानी मूवीज़ के जो क्लासिक में शुमार की जाती हैं, उनके लिए इंडियन फ़िल्मों का नाम लिया जाना भी गाली था। मगर इस बात को बुनियाद बनाकर किसी लड़की से शादी से इनकार कर देंगे, ऐसे तो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। वो शाहरुख खान और माधुरी की बहुत बड़ी फ़ैन है। डॉक्टर चाचू बोल रहे थे, गोया वो बेचारी किसी बहुत बड़े गुनाह की मुर्तकिब हो गई हो। अगर इंडियन फ़िल्में देखना काबिल गर्दन जोनी जुर्म है तो इस जुर्म का सबसे ज़्यादा इर्तकाब खुद उनकी वालदा मोहतरमा फरमाती है। ये मैंने नहीं, अम्मी ने कहा था। इतनी खूबसूरत, काबिल और अच्छी फैमिली की लड़की उन्होंने उसके इंडियन फ़िल्मों को पसंद करने के जुर्म में नापसंद कर दी थी। कोई तुक थी भला? इतनी मुश्किलों से तो दादी और फुफियों का एक लड़की पर इत्तेफाक हो सका था। घर में सब चाचू से खफा खफा से थे, पर उन्हें इस खुफकी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। अब्बा के नाराज़ होने पर उन्होंने अपनी पसंद साफ़ साफ़ बता दी थी। वो दादी और फुफियों की तरह इस मुक्तबा फ़िक्र से ताल्लुक़ नहीं रखते थे कि डॉक्टर की बीवी को डॉक्टर ही होना चाहिए। उन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि उनकी होने वाली बीवी डॉक्टर हो या ना हो, बस उसे आला तालीम याफ्ता होना चाहिए था, चाहे उसकी फ़ील्ड जो भी हो। उन्हें लड़की के बेतहाशा हसीन होने से भी कोई दिलचस्पी ना थी। कबूल सूरत लड़की भी चल सकती थी, अगर उसमें वो तमाम औसाफ मौजूद हों जो वो अपनी होने वाली बीवी में देखना चाहते थे। और वो औसाफ क्या थे? सुघड़ापा, खाना पकाने में माहिर, घरेलू, सोशल, मॉडर्न, मशरक़ी। हरगिज़ नहीं। इन तमाम बातों में से उन्होंने किसी बात का भी ज़िक्र नहीं किया था। उन्हें बस एक ऐसी लड़की चाहिए थी जो अच्छी किताबों, अच्छी फ़िल्मों और अच्छे म्यूज़िक की शदाई हो, जो किताबों, फ़िल्मों और म्यूज़िक के मामले में बहुत आला दर्जे का ज़ौक़ रखती हो। इंडियन फ़िल्में देखने वाली, इंडियन आर्टिस्टों की बातें करने वाली लड़कियों से उन्हें बैर था। खुद उनका किताबों, फ़िल्मों और म्यूज़िक में बहुत उम्दा टेस्ट था। ऊट पटांग किताबें, बेसुरे गाने और हक़ाइक़ से कोसों दूर तक कोई ताल्लुक़ ना रखने वाली फ़िल्में, ये सब डॉक्टर चाचू की आरा थी और मेरा उनसे मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी नहीं। वो इन सबसे हमेशा दूर रहते थे। मुताले के वो बेहद शौकीन थे। हर मौजू पर वो बेतहाशा पढ़ते। एक डॉक्टर जो गालिब के निस्बतन गैर मारूफ अशार और शेक्सपियर की मुख्तलिफ़ लाइन्स रवानी से अपनी गुफ्तगू में शामिल करता हो, थी ना ज़रा मुख्तलिफ़ सी बात। एक ऐसी लड़की जो अच्छी किताबों का शौक़ रखती हो, क्लासिकल म्यूज़िक में भी दिलचस्पी रखती हो और क्लासिक्स में शुमार होने वाली मयारी फ़िल्मों से भी शग़ुफ़ रखती हो, उसका मिलना नामुमकिन तो नहीं, पर मुश्किल ज़रूर था। ऐसी यकीनन बहुत सी लड़कियां होंगी, पर चाचू की किस्मत हमारे जानने वालों में, रिश्तेदारों में, यहाँ तक कि ख़ुद चाचू की कोलीग्स में ऐसी कोई लड़की मौजूद ना थी। किसी को किताबों का शौक़ होता तो फ़िल्मों और म्यूज़िक के मैदान में वो इंडियन फ़िल्मों का नाम लेकर फ़ौरन अपने नंबर कटवा लेती, और किसी का फ़िल्मों में ज़ौक़ अच्छा होता तो किताबें पढ़ने से उसे सिरे से कोई दिलचस्पी ही ना होती। अजीब मुसीबत थी। दादी और दोनों फुप्पो बहुत ही जल्द हार मानकर बैठ गई और डॉक्टर चाचू को ये इजाज़त दे दी कि वो अपनी मर्ज़ी की लड़की खुद तलाश कर लें।
ऐसा गोहरे नायाब उन्हें कहीं दस्तयाब नहीं हो सका था। अब अब्बा डॉक्टर चाचू की इस फरमाइश को पागलाना और अहमकाना करार देते थे। दादी कहती थी, ये इन दोनों भाइयों का मुश्तरका शौक़ इन्हें अपने बाप से विरासत में मिला है। किसी ज़माने में अब्बा भी डॉक्टर चाचू की तरह किताबों, फ़िल्मों और म्यूज़िक में इतनी ही दिलचस्पी और इतने ही आला किस्म का ज़ौक़ रखते थे। अम्मी का इस बात पर मुँह बन जाता था। किसी ज़माने का लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाने का साफ़ मतलब ये था कि अम्मी ने आकर उनके इंटेलेक्चुअल बेटे को किसी काम का नहीं रहने दिया था। अब्बा मरहूम की कहाँ से विरासत बेटों में मुंतकिल हुई? हमने किताब तो छोड़ कभी अखबार पढ़ते नहीं देखा था। अम्मी मुँह ही मुँह में बड़बड़ाती। वैसे ये सच था कि अब्बा को मैंने कभी कोई किताब पढ़ते नहीं देखा था। पता नहीं उन्हें ऐसा शौक कब रहा था। अब तो वो सिर्फ़ अखबार ही पढ़ा करते। और उस दौरान भी अम्मी से और उस दौरान भी अम्मी मुख्तलिफ़ घरेलू और ख़ानदानी मसले मसाइल उनके गोश गुजार किए जाती। डॉक्टर चाचू को ताहाल अपनी पसंद की लड़की नहीं मिल सकी थी, इसलिए अभी तक उनकी शादी का मामला जूँ का तू अटका हुआ था और उनकी शादी मुसलसल लेट होती चली जा रही थी, जो दादी और अब्बा को खासा फ़िक्रमंद कर दिया करती। पता नहीं उससे राग सुना करेगा या सितारा और हारमोनियम बजवाया करेगा। क्लासिकल म्यूज़िक से शगुफ रखने वाली हो। चाचू की ख्वाहिश पर अम्मी जलकर तबसरा किया करती। चाचू के पास मशरक़ी, मगरबी और दीगर हर तरह की क्लासिकल म्यूज़िक की सीडीज़, कैसेट्स वगैरह का ज़बरदस्त कलेक्शन था। यही हाल फ़िल्मों का भी था और किताबें, वो तो उनकी स्टडी में एक से बढ़कर एक भरी पड़ी थी। चाचू कहते थे वो दूसरे लोगों से उनकी जहनी सतह और मयार के मुताबिक गुफ्तगू कर सकते हैं, पर अपनी बीवी को वो सौ फ़ीसद अपनी ही जहनी सतह का देखना चाहते हैं। अपने इतने शानदार और नादिर व नायाब ख़यालात रखने वाले चाचू के लिए मैं हनी का इंतखाब कर रही थी। डॉक्टर चाचू इंडियन सोप्स और इंडियन फ़िल्मों से नाला और हनी उनकी आशिक। कौन कौन सी फ़िल्में रिलीज़ हो चुकी हैं और कौन सी रिलीज़ होने वाली हैं, इन सब की अप टू डेट मालूमात रखने वाली। किताबें पढ़ने से उन्हें कतअन कोई दिलचस्पी ना थी। अपनी फ़ील्ड से हटकर दूसरे किसी मौजू पर किताबें पढ़ने का उन्हें कभी भी शौक़ नहीं रहा था, बल्कि वो तो अखबार भी बहालत मजबूरी सिर्फ़ हालात हाजिर से बाखबर रहने के लिए देख लिया करती। वाकई वो देखती थी, पढ़ती नहीं थी। और रहा म्यूज़िक, वो तो वो तमाम पॉप गुलूकार जो चाहे देसी हो या विदेशी, उन्हें महबूब थे, जिन्हें चाचू बेसुरा कहा करते थे। ज़ाती पसंद और नापसंद में दोनों एक दूसरे की ज़िद और अपनी अपनी ज़ात में बकौल अम्मी के पागल और खपती से। मैं उन दोनों पागलों को बाहम एक कर देने के ख्वाब देख रही थी। डॉक्टर चाचू में वो तमाम खूबियाँ थीं जो किसी भी लड़की के आइडियल में हो सकती हैं, सिवाय इस किताबों, फ़िल्मों और म्यूज़िक वाले क्रेज़ के। हनी से मेरी मोहब्बत का ये वाज़ेह सबूत था कि मैं उनके लिए एक शानदार बंदा पसंद कर रही थी।
रहे चाचू तो हनी उनके लिए बहुत अच्छी बीवी साबित हो सकती थी। ये कहाँ लिखा हुआ है कि अच्छी किताबों, अच्छी फ़िल्मों और अच्छी म्यूज़िक से शुगफ रखने वाली ही अच्छी बीवी साबित होगी? फिर हनी अम्मी ही की बहन थी। जब बकौल दादी के अम्मी ने अब्बा की फ़िल्मों, किताबों और म्यूज़िक के आला दर्जे के तमाम शौक छुड़वा दिए तो हनी भी चंद सालों बाद चाचू को ऐसा ही बना देंगी। अपनी पागल पागल सी हनी के लिए मुझे अपने पागल पागल से चाचू भाग गए थे और अब थोड़ा सा पागलपन शो करके मुझे परफेक्ट किस्म का पागल कपल बनवाना था। अपने जहन में आते इस मुनफरिद और शानदार ख्याल को ख्यालों की दुनिया से निकाल कर हकीकत तक पहुंचाना इंतहाई मुश्किल और जान जोखिम का काम था, मगर मुझे इसे करना तो था ही। So listeners, this was the end of the kuch pagal pagal se episode number one. इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं लास्ट एपिसोड के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।